तो hello and welcome to my channel R A trick में। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Gmail id phone से रिमूव कैसे करें, how to remove Gmail ID from android phone. तो आइए और सीखते हैं कि email id phone से कैसे हटाते हैं। तो email id phone से रिमूव करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर सेटिंग को ओपन करना है। तो सेटिंग ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पर इस पेज पर इस तरीके से यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करते हुए यहाँ पर आपको सबसे नीचे आ जाना है। तो नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगा माइक्रोसॉफ्ट के नीचे, यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगा अकाउंट एंड सिंक। तो यहाँ पर आपको अकाउंट एंड सिंक इस पर आपको क्लिक करना है। तो अकाउंट एंड सिंक पर क्लिक करने के बाद फिर से आपको यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और उसके बाद यहाँ पर आपको गूगल वाले सेटिंग पर क्लिक करना है। लेकिन दोस्तों अगर आपके सेटिंग में यहाँ पर अकाउंट एंड सिंक का सेटिंग नहीं आ रहा है तो फिर मैं आपको दूसरा ट्रिक बताऊंगा, लेकिन पहले आप इस ट्रिक को सीख लीजिए। और उसके बाद यहाँ पर आपको गूगल वाले सेटिंग पर क्लिक करना है। तो गूगल पर क्लिक करने के बाद दोस्तों जो भी email id को आपको अपने फ़ोन से रिमूव करना है उस email id को आप यहाँ पर चूज करेंगे। और email id चूज करने के बाद फिर से आपको यहाँ पर सबसे नीचे में थ्री डॉट पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आप रिमूव अकाउंट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर रिमूव अकाउंट पर फिर से क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों ये email id आपके फ़ोन से रिमूव हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपके सेटिंग में अकाउंट एंड सिंक नाम से सेटिंग नहीं आ रहा है तो फिर आप कैसे Gmail id को अपने फ़ोन से रिमूव करेंगे या हटाएंगे। तो इसके लिए आपको यहाँ पर जीमेल एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो जीमेल ओपन करने के बाद फिर से आपको यहाँ पर लेफ्ट साइड में यहाँ पर आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है। तो थ्री लाइन पर क्लिक करने के बाद फिर से आपको यहाँ पर सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए यहाँ पर आपको आना है और उसके बाद यहाँ पर आपको सेटिंग पर क्लिक करना है। तो सेटिंग पर क्लिक करने के बाद फिर से आपको यहाँ पर राइट साइड में यहाँ पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। तो थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद फिर से आपको यहाँ पर मैनेज अकाउंट इस पर आपको क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद फिर से आपको यहाँ पर सबसे नीचे में गूगल पर क्लिक करना है। तो गूगल पर क्लिक करने के बाद फिर से आपको यहाँ पर अपना email id को चूज करना है। तो email id चूज करने के बाद फिर से आपको यहाँ पर सबसे नीचे में थ्री डॉट पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको रिमूव अकाउंट पर क्लिक करके यहाँ पर आपको फिर से रिमूव अकाउंट पर क्लिक करके यहाँ पर कंफर्म करना है और इस पर क्लिक करने के बाद फाइनली आपके फ़ोन से email id remove हो जाएगा, यानी कि हट जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन से email id हटा सकते हैं, Gmail id remove कर सकते हैं।